आज से साल भर पहले, दो साल पहले मैं ना सगुन को इनको फैमिली के यहाँ जाने देती थी, मतलब यहाँ पे इसका भाई लोग रहता है ना, वहीं पे ये बच्ची जाती थी ना, उसके बाद मेरे से बात नहीं करती थी फोन पे, पता है ना, आना चाहती थी वापस मेरे पास। और बाद में अब बच्ची बताती है, पहले तो नहीं बोलती थी लेकिन अब बोलती है कि हाँ मम्मा वो लोग हमको सिखाते थे कि तुम्हारी मम्मा ऐसे गंदी है, डांटती है, ये करती है। अब ये बच्ची खाना नहीं खाएगी तो मैं इसको डांट नहीं लगाऊं तो क्या करूँ, ये पढ़ेगी नहीं, इसको डिसिप्लिन नहीं सिखाऊं तो क्या करूँ, इसे अलहड़ हो जाने दूँ। मैं आज जिंदा हूँ इसीलिए, कल मर जाएगी कौन खिलाएगा। सब तो चाहेगा छोड़ दो छोड़ दो, किसी का परवाह है, वो तो माँ का माँ का दिल जानता है कि जब बच्चा नहीं खाना खाता तो उसमें कैसा लगता है, कैसा बीतता है। वो तो जो माँ है जिसका बच्चा लोग को पीछे पीछे जाना पड़ता है वो समझती होगी अच्छे से, लेकिन लोगों को दिखता है मारती है डांटती है। मेरे पास और कोई वजह वो ऑप्शन नहीं है ना, नहीं देंगे तो ऐसे भी मर जाएगी। और क्या खाती है, और तो कुछ है नहीं साइड से, जितने डब्बा देख रहे हो सब खाली है, सिर्फ सौ पीस में किसी में कुछ भी नहीं है। दाल होगा, तेल होगा, नमक होगा, हल्दी थोड़ा मोड़ा होगा, जीरा गोल की नहीं होगा, सारा चीज खत्म है। इधर देख रहे हैं बोरा में चावल है दोस्तों, ये भी आज से तीन महीना पहले जब ये भाग गया था, जब मम्मी आई थी तो मम्मी जाने से पहले चावल, शैम्पू, साबुन, दाल, नमक सब ला करके दी थी। मैंने सबको छुपा छुपा करके रखा था दोस्तों। आज चावल हम लोग खाना खा के इस रूम में आए हैं, बाबू को खिला उला के। अब क्या बोले, इतना सुंदर चीज है ना, बहुत बुरा भी लग रहा है। क्या है बेटा, है? क्या है? इधर बैठो ना, इधर। ये भी बाथरूम में गया था दोस्तों, और बाथरूम में था और ये लड़का निकल ही नहीं रहा था बाथरूम से। इतना धूप है ना, पूरा गर्म है, तो इसे पीट भी रही थी, मुझे समझ में नहीं आ रहा था क्या है। तो सगुन गई तो हाथ धोने के लिए, तो वो देखी तो बताई, तो हम चाहते हैं कि हम आप लोग को भी वो चीज़ दिखाएं। इतनी प्यारी है दोस्तों, इतनी प्यारी है। चलिए रात हो गया दोस्तों, नौ बज रहा है और उसका कोई फ़ोन नहीं आया, कोई कॉल मैसेज नहीं आया, तो मैं समझ गई हूँ कि वो नहीं आएगा, है ना। और इसको बोला ही था बच्ची को, पूरा मेंटली टॉर्चर कर रहा था रास्ते में, कल स्कूल नहीं ले जाएंगे, हम नहीं आ पाएंगे, आ, वो सारी बातें बोल के गया है बच्ची को, तो नहीं आएगा। एनीवेज हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि साथ रह करके वो ऑलवेज मेरा दिमाग भी ख़राब करता है, बहुत टेंशन देता है, बहुत ज़्यादा। मैं जितना वीडियो में दिखाती हूँ उससे कई गुना ज़्यादा ये मुझे परेशान करता है, इसलिए उसका होना ना होना मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। राधे दोस्तों, preety chourasiya vlog में आप सभी का स्वागत है। दिव्यांगता अभिशाप नहीं वरदान है। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो सगुन स्कूल से आ गई है, अभी आई है, और मैंने जो उसे दिया है वो खा रही है बैठ के। तो एक बार आप इन लोग इसको देख लें।
बनाइए दाल भात और राधे राधे अंकल आंटी, मैं सगुन दिनकर और मम्मा भी खाना बनाई है भिंडी।
राधे राधे तो पहले बोलो। अभी नहीं बनाए, तुम खाओ, तुम खाओ खाना।
अभी।
नमस्ते करो किशु।
बोलो कैसे आप लोग? कैसे खाती हो शगुन? बड़ा बड़ा बाइट लो। ये भुजिया मिला के खाओ ना। इस तरह से मत खाओ, फिर आपको गुस्सा आ जाएगा शगुन, फिर पिटा पीट देंगे। तेजी से खाओ ना। सुबह जाती हो तो भूख नहीं लगता है तुमको, खाना देख के आदमी को एकदम तेजी बढ़ा लेना चाहिए। इसको खाते देख लेंगे ना हम, उसके बाद पता नहीं क्यों मेरा एकदम बेचैनी बढ़ जाता है खाते और एगो पढ़ते समय। इसका दो काम है, मेरे को कुत्ता जैसा भूखना पड़ता है, मर जाने का मन करता है, बस यही दो एक चीज में। ये खाना ना, इसके पीछे हम ये जितना निवाला ना दोस्तों, उसे दो गुना तीन गुना मुझे चिल्लाना पड़ेगा, तब जाकर के ये खाना खाएगी। और सारी चीज़ें ठीक रहती है ना दोस्तों, तो मुझे साइड से देखिए फेंक दिया उधर, ये सब मेंटेन करने में दिक्कत नहीं होता है। लेकिन क्या कहते हैं ना कि दिमाग जब खराब हो जाता है ना, छोटी छोटी परेशानियां बड़ी लगने लगती है। वही होता है। आज मेरी वापस से इससे बहस हो गई सुबह सुबह। अब बहस क्यों हुई? मैं सुबह सुबह ठीक है इसको स्कूल भेजा, मैंने सब कुछ करा, काम किया, यहाँ पे खाना वाना बनाई और मैं चली गई उधर। तो देख रही हूँ क्या फालतू का काम कर रहा। मैंने उसे कहा ना कि दो चार बर्तन थोड़ा सा साफ कर दो जब तक मैं इधर कर रही हूँ, क्योंकि फिर बाबू को भी खाना खिलाएंगे और फिर धूप हो जाता है। सबसे बड़ा बात यही है दोस्तों कि धूप हो जाता है। और मैं बाथरूम क्या घर से बाहर भी नहीं निकल सकती हूँ, दरवाजे तक बिल्कुल कड़ा वाला धूप, फर्श बिल्कुल गर्म। अब मैं पीछे पीछे उस बच्चे को कहाँ कहाँ लेके जाऊंगी दोस्तों। इसीलिए मैंने कहा रात का सिर्फ दो ही प्लेटें था, मैंने कहा उसे धो दो और तुम नहा के चले जाओ। और कपड़ा मैंने धोया था, दो दिन हो गया था दोस्तों, पानी का कमी था, आप लोगों ने देखा था। लेकिन जैसे ही मोटर लग गया तो मैंने बोला कि कपड़ा धो ली थी मैं, और उसे बोली थी कि फैला दो थोड़ा सा, क्योंकि खड़ा होके फैलाना पड़ता है। कर तो सब लेंगे हम दोस्तों, लेकिन इसका होना ना होना फिर क्या मतलब है। मैं कर ही रही हूँ। मैंने इसे सिर्फ इतना ही कहा थोड़ा कपड़ा फैला दो, उसके लिए इसने नौटंकी किया। उसके बाद कल पाइप से मैंने फूल पौधों में पानी डाला था शाम को, मैं और शगुन मिल करके, तो उसको मैंने बोला ना कि थोड़ा थोड़ा गीला था, मैंने बोला कि थोड़ा सा और पाइप लगा करके और थोड़ा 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 डाल दो ताकि है तो हम लोग को उतना कष्ट ना होना पड़े कि थोड़ी देर बाद धूप आएगी फिर सारा सूख जाएगा। उससे कोई काम लेना दोस्तों, इतना छोटा सा काम भी आपको लेना है ना, आपको अपना बीपी लो या हाई जरूर करना पड़ेगा। कभी नहीं कह सकता है ना, सोच सकता है कि अगर मैं इतना सा इसके लिए करके जाऊंगा, इसके लिए कितनी बड़ी मदद हो जाएगी। मैं जा सकती हूँ रेंगते रेंगते, वो सही है, लेकिन ये हाथ पैर हो करके एक काम नहीं करेगा दोस्तों। लड़ाई किया, फालतू का बकवास बकझक, इतना ज्यादा मत पूछिए बात। आप लोग देखते होंगे ना कैमरे में जब ऐसे बैठा रहता है ना, ऐसे नहीं बैठा रहता है, ऐसे बैठ करके इतना सा जरूर बोलता है और वही वही बात बोलता है जिससे कि आपको सीधा इधर लगेगा इधर लगेगा, आप बौखला जाइएगा, चिल्लाने लग जाइएगा, अब पागल हो जाइएगा, बिल्कुल पागल। ये इतना ज्यादा सीन क्रिएट करता है। ऐसे मैं इतना नहीं इरिटेट हो रखी हूँ अपने लाइफ से, सारी चीजें तो है ही सारा सीन, लेकिन कहते हैं ना एक आदमी अगर अच्छा बोले तो आपको सब कुछ करने में बिल्कुल अच्छा लगता है, और एक ही आदमी सब कुछ खराब कर सकता है, और वो यही आदमी है और कोई नहीं है। वो उसके बाद चला गया, मुझे नहीं पता कहाँ गया, बैग वैग उठा के चला गया। अभी सगुन जब घर आई, सगुन घुसते घुसते बोल रही मामा अभी हम दो चार दिन स्कूल नहीं जा पाएंगे। हम बोले क्यों सगुन? तो बोले कि वो बोला है कि ये गुस्सा हो गई क्योंकि रास्ते में इसको टॉलरेट कर रहा था। मतलब कि हर बार मैं कभी इसको इमोशनल बच्चों को ब्लैकमेल नहीं करती हूँ कि मैं ऐसे देखो लड़ाई होता है वैसे होता है, जो चीज़ें देख के इन लोग को जो समझ में आता है अपना समझती है। मैं इसको पर्सनली नहीं बोलती क्योंकि समझने का भी इन लोग का उम्र नहीं है। मगर वो देखती है कितना लड़ती है, देखती है कितना गाली गलौज करती है, बताओ ऐसे करती है वैसे करती है। मतलब एक छोटा सा बच्चा के मन में एक माँ जो इतना कष्ट से इसको जन्म दी है, इतना पाल रही है, एक एक दिन एक एक चीजें, मैं भी बाल बना के बैठ सकती हूँ, मैं भी लिपस्टिक चौप के बैठ सकती हूँ, सारी चीजें कर सकती हूँ, मैं ब-, बच्चों की वजह से इतना कुछ कर रही हूँ। इसके मन में मेरे लिए जहर भर-, भरता है। इसके लिए आज से साल भर पहले, दो साल पहले मैं ना सगुन को इनको फैमिली के यहाँ जाने देती थी, मतलब यहाँ पे इसका भाई लोग रहता है ना वहीं पे ये बच्ची जाती थी ना, उसके बाद मेरे से बात नहीं करती थी फोन पे, पता है ना आना चाहती थी वापस मेरे पास। और बाद में अब बच्ची बताती है, पहले तो नहीं बोलती थी लेकिन अब बोलती है कि हाँ मम्मा वो लोग हमको सिखाते थे कि तुम्हारी मम्मा ऐसे गंदी है, डांटती है, ये करती है। अब ये बच्ची खाना नहीं खाएगी तो मैं इसको डांट नहीं लगाऊं तो क्या करूं, ये पढ़ेगी नहीं, इसको डिसिप्लिन नहीं सिखाऊं तो क्या करूं, इसे अलहड़ हो जाने दूं, मैं आज जिंदा हूँ इसीलिए, कल मर जाएगी कौन खिलाएगा। सब तो चाहेगा छोड़ दो छोड़ दो, किसी का परवाह है, वो तो माँ का, माँ का दिल जानता है कि जब बच्चा नहीं खाना खाता तो उसमें कैसा लगता है, कैसा बीतता है। अ, वो तो जो माँ है जिसका बच्चा लोग को पीछे पीछे जाना पड़ता है वो समझती होगी अच्छे से, हम्म, लेकिन लोगों को दिखता है मारती है डांटती है, मेरे पास और कोई वजह वो ऑप्शन नहीं है ना, नहीं देंगे तो ऐसे भी मर जाएगी। और क्या खाती है, और तो कुछ है ही नहीं साइड से, जितने डब्बा देख रहे हो सब खाली है, सिर्फ सौ पीस में किसी में कुछ भी नहीं है, दाल होगा, तेल होगा, नमक होगा, हल्दी थोड़ा मोड़ा होगा, जीरा गोल की नहीं होगा, सारा चीज खत्म है। इधर देख रहे हैं बोरा में चावल है दोस्तों, ये भी आज से तीन महीना पहले जब ये भाग गया था, जब मम्मी आई थी तो मम्मी जाने से पहले चावल, शैम्पू, साबुन, दाल, नमक सब ला करके दी थी। मैंने सबको छुपा छुपा करके रखा था दोस्तों। आज चावल खत्म हो गया, मजबूरी में मुझे चावल ये वाला निकालना पड़ा। साबुन सर्फ सब निकाल निकाल के वो लड़का ही इस्तेमाल करके ख़त्म कर दिया और आज वापस से भाग गया। अभी रात में नहीं आएगा, मैं वीडियो बना के आप लोगों को दिखाऊंगी। अभी ये वाला ब्लॉग यहीं पर स्टॉप करूंगी, लेकिन अब मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो रहे चाहे नहीं रहे, मुझे बस खाली जिस चीज़ की ज़रूरत है मुझे वो मिल जाए।
मैं तो उसी दिन जान गई थी जिस दिन मेरी बेटी पेट में थी और ये लोग ड्रामा किया था। उस दिन ही अपने दिमाग में मैं ये गांठ बांध ली थी कि जो आदमी एक बार ऐसा कर सकता है वो बार बार कर सकता है। और मैं शायद आज के दिन के लिए ही इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि इस आदमी को अगर मेरे साथ रहना रहता ना, इतनी छोटी छोटी बात पे मुझे चिड़चिड़ा नहीं कर देता। मेरे हालात को, मेरे मेंटली स्थिति को ज़रूर समझने की कोशिश करता कि हाँ ये क्या चाहती है। मेरे से तो बाकी चीज़ मांगती नहीं है, एक प्यार का बोली भी तुम्हारे मुंह से नहीं निकलता, फिर तो तुम्हारा कुछ और ही रवैया है भाई। और हमको तुमको सुधारना में अपना वक्त भी नहीं बिताना है। एक बार रोके थे, बहुत रोके थे, बहुत थाना कोर्ट कचहरी आज से पाँच साल पहले भी गए थे, लेकिन पाँच नहीं छः साल पहले, तब जा कर के ये है। अब किसी को ज़बरदस्ती जोर से बांध करके तो रखना सही नहीं है ना दोस्तों, उसको छोड़ ही देना चाहिए। तो अभी यहीं पे, और शाम को मैं फिर से दिखाऊंगी कि क्या करता है, वो आता है कि नहीं, नहीं आएगा क्योंकि बैग वैग उठा के गया है। कल शगुन का भी पता नहीं कितना दिन क्या मिस स्कूल स्कूल मिस होगा, मुझे नहीं पता। हम लोग खाना खा के इस रूम में आए हैं, बाबू को खिला उला के। अब क्या बोले, इतना सुंदर चीज़ है ना, बहुत बुरा भी लग रहा है। क्या है बेटा? हाँ? क्या है? इधर बैठो ना, इधर। ये भी बाथरूम में गया तो दोस्तों, और बाथरूम में था और ये लड़का निकल ही नहीं रहा था बाथरूम से, इतना धूप है ना, पूरा गर्म है, तो इसे पीट भी रही थी, मुझे समझ में नहीं आ रहा था क्या है। तो शगुन गई तो हाथ धोने के लिए, तो वो देखी तो बताई, तो हम चाहते हैं कि हम आप लोग को भी वो चीज़ दिखाएं। इतनी प्यारी है दोस्तों, इतनी प्यारी है, हमको बहुत बुरा भी लग रहा है कि इसको हम, ओहो, ओ my God. तो यही है दोस्तों, इतना सुंदर सी चिड़िया देखिए, ये बाथरूम में बैठी हुई थी, बच्ची है, मतलब ये नहीं दौड़ पा रही, उड़ पा रही है, बस इस तरह से। हम क्या करें इसको, नहीं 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 छोड़ दो बेटा, हाँ ताकि मैं सोई सोई कर रहा बेटा, हाँ इसको क्या करें, हम कहाँ भेजे हैं, हमको समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि ये बहुत छोटा है, इसको हम लोग रख भी नहीं सकते, कुछ खिलाने भी नहीं आएगा हमको। और ये बच्चा तो इसको मिल जाए तो पता नहीं क्या कर देगा। बैठ के खेल रहा था इसके साथ ये बाथरूम में, हमको लगा साबुन उबुन छूता है, हम चिल्ला रहे मार उर के भगाए, अभी पता नहीं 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 भाग भाग, नो बेटा, बेबी है, बेबी है, छोटा बेबी है बिट्टू, छोटा बेबी है, चुन्नर चुन्नर है, देखिए कितना सुंदर है, देखो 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 बाबू, छोटू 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 छोटू। <laughs> पहली बार हमारे घर, अरे किसु डर गया। छोड़, नहीं नहीं नहीं, हाथ उतने नहीं बेटा, छोड़ दो, चलो ए बाकी किसु,
ठीक है, वाह कैसे बोल रही, कैसे भोली भाली है ना।
हाँ।
वाह
क्या है किसु?
क्या
चिड़िया है। कैसे बोलती है, कैसे बोलती है?
बीबी
बेबी है। कैसे बोलता है बेटा, कैसे बोलता है?
बेटाई बेटे बोलता है।
नहीं करना बेटा, पैर से लग जाएगा, इधर आ इधर आ।
छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो।
हम्म।
कितनी प्यारी है।
छोड़ दो बेटा। आप लोग कमेंट करिएगा दोस्तों, हम लोग इसका क्या करें, कहाँ पे रखें कि अपना घर चला जाए। छोड़ दो ना। <laughs> उड़ जाएगी वैसे ये। उल्टा भी लटक जाती है, मेरे सिर्फ़ फिंगर में है। ए बाबू हटा। ये मेरे फिंगर में है, देखिए कैसे कैसे लटक गई है। और पैर पकड़ के हटो ना किसू। देखिए ये मतलब किस टाइप की बर्ड है हमको नहीं पता, लेकिन मेरा फिंगर पकड़ के। और ये राक्षस है, राक्षस। कितनी सुंदर है। हाँ, हाँ, ये हमिंग बर्ड तो नहीं हो सकती है मगर ये कुछ तो है।
मतलब?
प्यारी सी बर्ड्स है जो मेरे घर पे आई है।
अंकल आंटी ये बाथरूम का रेड पे बैठी हुई थी जो ऊपर से निकला हुआ है फिर वहाँ से गिर गई।
फाइनली रात हो गया दोस्तों, नौ बज रहा है और उसका कोई फ़ोन नहीं आया, कोई कॉल मैसेज नहीं आया, तो मैं समझ गई हूँ कि वो नहीं आएगा, है ना। और इसको बोला ही था बच्ची को, पूरा मेंटली टॉर्चर कर रहा था रास्ते में, कल स्कूल नहीं ले जाएंगे, हम नहीं आ पाएंगे, आ, वो सारी बातें बोल के गया है बच्ची को, तो नहीं आएगा। एनीवेज हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि साथ रह कर के वो ऑलवेज मेरा दिमाग भी ख़राब करता है, बहुत टेंशन देता है, बहुत ज़्यादा। मैं जितना वीडियो में दिखाती हूँ उससे कई गुना ज़्यादा ये मुझे परेशान करता है, इसलिए उसका होना ना होना मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बल्कि साथ रहता है तो मुझे ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, क्योंकि मुझे मेरा हेल्थ अभी, बेटा हटना, मुझे मेरा हेल्थ अभी देखना ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि जितना मेंटली मुझे अभी रिलैक्स चाहिए वो सारी चीज़ें मुझे नहीं मिल पाती है, और इसलिए मैं दूर है, चलो ठीक है जाओ जहाँ जाना है, मैंने शुरुआत कर लिया अपने जीवन का, तो पीछे मुड़कर मैं नहीं देखूंगी, क्योंकि बहुत देख लिया, बहुत वक्त भी दिया लोगों को, अब मुझे किसी बात का पछतावा नहीं है।
क्योंकि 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 मुझे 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 सब बीबी।
जिस वक्त ये मुझे छोड़कर जा रहा था छः साल पहले, अगर उस वक्त मैं इसे जाने देती तो शायद मुझे बहुत पछतावा होता, क्योंकि इसका ये वाला रूप मैंने नहीं देखा था। मुझे लगता था फैमिली प्रेशर में ऐसा करता है, बट अभी मुझे पता है कि फैमिली प्रेशर तो है ही, प्लस इसका भी इच्छा रहता ही है, तो खैर मुझे नहीं पता। और वैसे मालूम है कि वो बस मुझे नीचा दिखाने के लिए, डराने के लिए, क्योंकि मेरे पास पैर नहीं है, वो सोचता है कि मेरा पैर नहीं है तो हम कब तक ईगो दिखाएंगे, एटीट्यूड दिखाएंगे, फाइनली उसके पैर में झुक ही जाएंगे। तो वो मुझे डराने के पर्पज़ से जाता है, बट मैं भी डर के कब तक रहूँगी, मरना तो एक दिन है ही, तो आ, कप, कपड़ों पे ना जाए, बहुत गर्मी है, तो मरना तो है ही, लड़के मरेंगे। और डोबो इसलिए चिल्ला रहा है क्योंकि शाम हो गया है, वो अवेयर हो चुका है, अब दिन भर सोया है, और दोस्तों रात भर वो जगेगा। और मुझे डोबो से बहुत अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा। और डोबो, डोबो है तो बहुत मतलब लगता है मेरे आसपास बहुत बड़ा गार्जियन है जो ऑन the spot फैसला करेगा। और वो वाली बर्ड है ना दोस्तों, वो मेरे घर की घोंसला से ही गिरी थी तो हमको पता नहीं, समझ में नहीं आया। ए बेटा, छोड़ दे उसको। देखिए तो उसको ना क्या किया, जहाँ पे सब्ज़ी है ना दोस्तों, वहाँ पे जा कर के लकड़ी लगाया है। तो लकड़ी में एक घोंसला जैसा गुल्लक था मेरे पास प्लास्टिक का, उसको काट करके घोंसला बना करके मतलब हॉल करके और उसमें रख दिए दोस्तों। तो दोपहर में ही उसकी मम्मा लोग, उसका मम्मा पापा आके उसको फ़ीड करा के गया खाना वाना, तो मतलब वो सेफ़ है और वो वहाँ पे उड़ने सीख रही है उस आसपास। जब वो उड़ने सीख जाएगी तो फिर चली जाएगी। तब तक मुझे ध्यान देना है इस बच्चे से और उस वाले बच्चे से कि ये लोग उसको ख़राबी ना करे। और वो आएगा ही कभी ना कभी, आज आए कल आए परसों आए, जब आएगा आएगा, क्योंकि जाएगा कहाँ, बंदा का कोई ठौर ठिकाना नहीं है, वो उड़ रहा है। अभी लोग उड़ा रहे हैं। मैं मैं भी चाहूँगी कि तुम उड़ो और जिस दिन मुंह के बल गिरो उस दिन लोग तुमको देखें और लोग जाने। तो बस अभी इतना ही दोस्तों, हम लोग जा रहे हैं सोने के लिए। और इत्तेफाक से इसके स्कूल से मैसेज आया है कल रांची बंद है, तो कल हमारी छुट्टी है। और वीडियो लेट से जाएगी दोस्तों, ऐसा नहीं है कि मैं एक ही दिन का वीडियो आप लोग को देती हूँ, लेट से जा रहा है क्योंकि आज है मंगलवार होगा, शायद बुधवार होगा, आज का ये वाला वीडियो है दोस्तों, लेट से जा रहा है क्योंकि बहुत सारा मैं वीडियो बना के रखती हूँ और आप सभी को पता है कि मेरा हर एक तरफ काम कर पाना पॉसिबल नहीं होता है दोस्तों, इसीलिए। और इधर नंगुआ पंगुआ अपना काम में लगा है। चलिए दोस्तों, गुड नाइट। प्लीज़ अच्छा पॉजिटिव पॉजिटिव कमेंट करिए, मुझे को पॉजिटिव रखिए, मैं बस वही कहूँगी।
Bye bye uncle aunty, good night.
Good night दोस्तों।